नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं मुकेश हैल्प दोस्तों, अगर आप 11 मार्च को हरिद्वार आकर साही इस्नान करने का प्लान कर रहे हैं तो उससे पहले इस वीडियो को जरूर देख ले क्योंकि इस वीडियो में मिलने वाली सभी जानकारी को आपको जानना बहुत जरूरी है उत्राखंट सरकार ने 11 मार्च को होने वाले साहिस्टान को लेकर नई एसोपी जारी कर दी है और ये एसोपी 10, 11, 12 मार्च को जारी रहेगी जिसका पालन सक्ती के साथ कराया जाएगा तो बनने रहे हमारे साथ और वीडियो को पूरा जरूर देखे इससे पहले सुरू करें मेरी आपसे एक छोटी सी रिकेस्ट है अगर आप इसी तरह हरिद्वार कुम की जानकारी पाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दें अब सुरू करते हैं दोस्तो सोंबार को मुख्य सचीव ओम प्रकास ने 11 मार्च के साहिस नान को लेकर नई एसोपी जारी कर दी है जो 10, 11, 12 मार्च को लागू रहेगी इस दोरान अगर आप कुम्ब मेला छेत्र में आका रिस्नान करना चाहते हैं तो कोविट टेस्ट के निगेटिव रिपोर्ट, हेल्थ सर्टिपिकर्ट और आउनलाइन रिजिस्टेशन कराना जरूरी होगा वहीं कोविट रिपोर्ट, RT-PCR होनी चाहिए और 72 घंटे से जादा पुरानी नहीं होनी चाहिए कुम्ब मेला छेत्र में एसोपी लागू रहने के दोरान कोविट की रैंडम टेस्ट भी किये जाएंगे वहीं पवित्र इसनान के लिए केवल 20 मिनट का ही समय दिया जाएगा मौके पर तैनाथ सुरच्छा कर्मी की ये जिम्मेदारी होगी कि 20 मिनट के बाद उस ग्रूप को बाहर निकाले ताकि दूसरे लोग इसनान कर सकें अगर आप ट्रेन के द्वारा हरिद्वार पहुंचते हैं तो आपके पास कोविट टेस्ट की निगेटी रिपोर्ट कुम्मे मेले का पंजी करन होना जरूरी है तभी आप रेलवे स्टेशन से बाहर निकल सकेंगे पंजी करन करने के लिए आप www.haridwarakumbamela.com बेव साइट में जाकर कर सकते हैं जिसमें अपनी डिटेल्स कोविट रिपोर्ट अपलोड करके रेजिटेशन कर सकते हैं उमीद करते हैं सभी जानकारी आपको मिल गई होगी तो वीडियो को आगे सेर जरूर करें ताकि सभी को ये जरूरी जानकारी मिल सके ताकि हरिद्वार आने से पहले वो अपने डाकुमेंट्स कम्पलीट कर सके ऐसी ही और जानकारी पाने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकेम दबा दें फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में आप अपना ख्याल रखे जै हिंद जै गंगे मता